विधायक ईटला राजेंद्र ने दिलचस्प कमेंट किया। उन्होंने कहा कि टीआरएस और कांग्रेस के कई विधायक उनके संपर्क में हैं। उन्होंने कहा कि अब तक अच्छे दिन नहीं थे, इसलिए उन्होंने किसी को पार्टी में शामिल नहीं किया। उन्होंने कहा कि इस महीने की 27 तारीख के बाद बड़ी संख्या में अन्य पार्टी के नेता और कार्यकर्ता पार्टी में शामिल होंगे। ईटला ने भविष्यवाणी की है कि आने वाले दिनों में तेलंगाना में भाजपा सत्ता में आएगी। उन्होंने कहा कि टीआरएस के जनप्रतिनिधि भाजपा में शामिल होने को तैयार है। उन्होंने कहा कि उनकी लड़ाई सिर्फ केसीआर से है, टीआरएस सांसदों और विधायकों से नहीं। ईटला ने कहा कि उन्होंने केसीआर के अहंकार का विरोध किया है, अब कोई लोग उनके बताए रास्ते पर चलने को तैयार है। उन्होंने कहा कि क्योंकि अभी चुनाव का समय है, वे इस बात को लेकर डर रहे हैं कि अगर वे अभी टीआरएस से बाहर आए तो यह निर्वाचन क्षेत्र के विकास में बाधक होगा। ईटला ने कहा कि टीआरएस पार्टी में उनके सहयोगियों के साथ उनका 20 साल का जुड़ाव है, हर कोई उनके संपर्क में है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी के पास बातों के अलावा केसीआर का सामना करने की कोई क्षमता नहीं है। कांग्रेस विधायक कोमटिरेड्डी राजगोपाल रेड्डी की राय है कि वह भाजपा में शामिल हो सकते हैं। उन्होंने विश्वास जताया कि अगर भाजपा नेतृत्व उन्हें आदेश देता है तो यह केसीआर के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे और उन्हें हरा देंगे। नामपल्ली हैदराबाद में एनएसयू कार्यकर्ता ने आंदोलन किया है। एनएसयू के प्रदेश अध्यक्ष बालमुरी वेंकट के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने तेलंगाना राज्य भाजपा कार्यालय में घुसने की कोशिश की। एनएसयू कार्यकर्ताओं ने भाजपा सरकार पर सीबीआई जांच के नाम पर कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को परेशान करने का आरोप लगाया है। कार्यकर्ताओं ने भाजपा कार्यालय के सामने विरोध प्रदर्शन किया और कार्यालय में घुसने की कोशिश की। एबिट्स पुलिस ने उन्हें रोका। स्थिति बिगड़ने पर पुलिस ने एहतियात के तौर पर उसे गिरफ्तार कर लिया और बेगम बाजार थाने ले गई। हैदराबाद में भारी बारिश के चलते हुसैन सागर के फाटक खोल दिए गए हैं। नतीजतन अंबरपेट, मुस्लिमबाग, चांदनी ब्रिज पर बाढ़ का प्रभाव बढ़ गया। बाढ़ का पानी पुल को छूती हुई बह रही है। शहर में आज सुबह बारिश हुई। बारिश सोमवार दोपहर 12 बजे के बाद शुरू हुई और सुबह 4 बजे तक जारी रही। सुबह सुबह काम के लिए बाहर जाने वाले वाहन चालकों को तालाब के सामने की सड़कों के साथ गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ा। सड़कों पर वाहन घुटने भर पानी में रहे। कई जगहों पर जरूरी सामान पानी में डूब गया।
माता-पिता बनने के इच्छुक आईवीएफ विफलता का सामना करने वाले जोड़ों के लिए आईवीएफ विफलता प्रबंधन क्लिनिक का दौरा करने का आग्रह किया। Origin fertility clinic and research centre की संस्थापक डॉक्टर रिंकी तिवारी ने कहा कि संयुक्त तेलुगु राज्यों में पहली बार आरआईएफएम क्लिनिक खोला गया।
इस गंभीर समस्या को हल करने में ओरिजिन फर्टिलिटी की उल्लेखनीय सफलता को आज हाईटेक सिटी में उनके केंद्र में एक संवाददाता सम्मेलन में समझाया गया। Origin fertility endocrinology, immunology, genetics, भ्रूण विज्ञान, एंड्रोलॉजी जैसी विशिष्टताओं वाले अत्यधिक अनुभवी पेशेवरों के साथ बहुविषयक प्रजनन उपचार प्रदान करता है, व्यक्तिगत देखभाल प्रदान करता है। ओरिजिन फर्टिलिटी का कई जोड़ों की मदद करने का एक उत्कृष्ट ट्रैक रिकॉर्ड है, जिन्होंने पहले आईवीएफ विफलता का अनुभव किया है, माता-पिता बनने के अपने सपने को प्राप्त करने के लिए।
स्थानीय भाजपा पार्षद आकुला श्रीवानी अंजन ने नायक रामचरण और शंकर के निर्देशन में बन रही एक फिल्म की शूटिंग सरूरनगर वीएम घर पर रोक दिया। उसने पूछा कि जब छात्रों की कक्षाएं चल रही हो तो वे शूटिंग की अनुमति कैसे देंगे।
पार्षद श्रीवानी ने शिक्षा मंत्री और स्थानीय विधायक सबिता इंदिरा रेड्डी पर अपने फायदे के लिए छात्रों की जान जोखिम में फिल्म की शूटिंग की अनुमति देने का आरोप लगाया है। उन्होंने आरोप लगाया कि टीआरएस सरकार छात्रों को बेहतर सुविधाएं मुहैया कराकर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मुहैया कराने की अपनी जिम्मेदारी को भूलकर शूटिंग के नाम पर अपना खजाना भर रही है। रामचरण की शूटिंग को तुरंत रोकने के लिए उन्होंने बीजेपी रैंक के साथ धरना शुरू कर दिया।
भाकपा के राष्ट्रीय सचिव के नारायण के केंद्र से तेलंगाना के राज्यपाल को तुरंत बर्खास्त करने की मांग की है।
इस बात पर आपत्ति थी कि राज्यपाल द्वारा केसीआर राष्ट्रीय राजनीति में न आने और जल्दी चुनाव न करने जैसे टिप्पणी पर आपत्ति जताई। कहा कि राज्यपाल इस तरह की जानिक टिप्पणी कैसे कर सकती है। नारायण ने सवाल किया कि क्या उनका राजनीति से कोई लेना देना है, क्योंकि उनके पास राज्यपाल का उच्च पद है।
पेट बशीराबाद थाना अंतर्गत जयभेरी कॉलोनी में भारी लूटपाट की टना हुई। एग्री निवास अपार्टमेंट के एक घर में चोरों की यह घटना हुई।
चौथी मंजिल पर रहने वाली कनकदुर्गा नाम की महिला कल शाम एनसीएल कॉलोनी में रहने वाली अपनी बेटी के पास गई थी। वह आज सुबह जब घर वापस आई तो घर के ताले टूटे और दरवाजे खुले होने पर पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस क्लू टीम के साथ मौके पर पहुंच गई है और जांच कर रही है। प्रारंभिक जानकारी के अनुसार 40 तोला सोने के जेवर, 1 किलो चांदी और 70,000 नकदी चोरी हो गई है। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और जांच कर रही है।
विश्वविद्यालय सुरक्षित कर्मियों द्वारा ओयू में छात्रों पर हमले के विरोध में छात्र संघों ने ओयू बंद का आह्वान किया है। छात्र संघों ने पिछले शनिवार को पीएचडी अधिसूचना जारी करने का विरोध कर रहे छात्रों पर ओयू सुरक्षित कर्मियों द्वारा किए गए हमले पर अपना गुस्सा व्यक्त किया।
बंद के बाद ओयू में भारी पुलिस बल की तैनाती करने पर छात्र ने निंदा करने के लिए की गई थी। उन्होंने मांग की कि विश्वविद्यालय की समस्याओं का तत्काल समाधान किया जाए और पीएचडी की अधिसूचना तत्काल जारी की जाए। एबीवीपी के छात्रों ने टीचिंग और नॉन टीचिंग पदों को भरने की मांग की।
मीरपेट नगर निगम अंतर्गत जिलेलगुड़ा पुरानी बस्ती में बोनाल उत्सव के अवसर पर तैंतालीस वे मंडल पार्षद गजला रामचंद्र के निर्देशन में पलहारम बंडी जुलूस का भव्य आयोजन किया गया। इस उत्सव में राज्य की शिक्षा मंत्री सबिता इंद्रा रेड्डी ने भाग लिया।
अम्मा के लिए विशेष सबिता इंद्रा रेड्डी जो जिल्ललगुड़ा के से कट्टा मैसम्मा मंदिर तक पलारम बंडी जुलूस का संचालन करती है। युवा नेता पातला कौशिक रेड्डी ने पूजा अर्चना की। मंत्री सबिता ने आषाढ़ मास बोनालू के पर्व पर सभी लोगों को शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री केसीआर के नेतृत्व में तेलंगाना राज्य में बोनालू उत्सव मनाने और प्रत्येक मंदिर को धन आवंटित करने का प्रयास किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि बोनालू का त्यौहार तेलंगाना राज्य की सांस्कृतिक परंपराओं का प्रमाण है। इस कार्यक्रम में मीरपेट कॉरपोरेशन के mayor Durga Deeplal Chauhan, deputy mayor Teegala Vikram Reddy, floor leader Bhupal Reddy, corporation TRS party के अध्यक्ष अरकला कामेश रेड्डी, टीआरएस पार्टी के पार्षदों, नेताओं और कार्यकर्ताओं ने भाग लिया।
मेडचल जिले की पीरजादीगुड़ा विष्णुपुरी कॉलोनी में हल्की बारिश के कारण लोगों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। स्थानीय लोग इस बात पर चिंता जता रहे हैं कि कॉलोनी में बिना कोई रास्ता निकाले बाढ़ का पानी हफ्तों से रुका हुआ है।
कॉलोनी वासियों की शिकायत है कि रुके हुए पानी के कारण उन्हें स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां हो रही है। पिछले साल आई बाढ़ को देखते हुए पानी के बहाव की समस्या के समाधान का वादा करने वाले नेताओं के शब्द सुने रह गए हैं। अब भी अधिकारी और नेता समस्या के की मांग कर रहे हैं। विष्णुप्रिय कॉलोनी निवासी चेतावनी दे रहे हैं कि वे बड़े पैमाने पर आंदोलन शुरू करेंगे।
श्री महेश्वरी समाज महिला मंडल दिलसुखनगर द्वारा राखी एवं तीज मेला आज मंगलवार 26 जुलाई एवं बुधवार 27 जुलाई दो दिवसीय मेला का आयोजन community hall new Maruti Nagar Chaitanyapuri में हुआ।
श्री महेश्वरी समाज महिला मंडल दिलसुखनगर द्वारा राखी एवं तीज मेला के विशेष अतिथि बलदवा ग्रुप के सर्वे सर्वा श्री गोपाल बलदवा ने कार्यक्रम का शुभारंभ किया। उन्होंने अपने कर कमलों से कार्यक्रम का उद्घाटन किया तथा महिलाओं का उत्साह बढ़ाया। इस कार्यक्रम में महिलाओं के सज्जा श्रृंगार, घर को सजाने की वस्तुएं, तरह तरह की आकर्षक वस्तुएं तथा स्वास्थ्य संबंधित खान पान भी शामिल था। समाज की सभी महिलाओं ने एक दूसरे के सहयोग से कार्यक्रम को सफल बनाया और गोपाल बलदवा के प्रति आभार व्यक्त किया।
दिलसुख नगर महिला मंडल से हमारे यहाँ पधारे हुए गोपाल जी बलद्वाज का मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ कि हमारे यहाँ एग्जीबिशन हम लोग पहले बार लगाए हैं, पर हम लोगों को इनका सपोर्ट काफ़ी अच्छा मिला है और यहाँ के आए हुए सभी लोगों का धन्यवाद देती हूँ। हमारी सब सखियाँ बढ़ चढ़ के इच्छा बढ़ चढ़ के यहाँ पे भाग ले रही है, अपना सहयोग सभी लोग दे रहे हैं।
मैं श्री माहेश्वरी महिला मंडल दिलसुख नगर की प्रेसिडेंट मान अनुराधा मानधना बोल रही हूँ। गोपाल जी और मंजू भाभी का सहयोग हमें हर वक्त मिला है। हमने जब भी बुलाया है उन्होंने अपना वक्त देकर हमारे हम हमें हमें हमारा हमारा अनु हाँ, हमें सपोर्ट दिया है और हमारे पूरे समाज उनका इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे पूरे महिला मंडल ने जो मिलजुल कर काम किया है उसकी तो मैं बहुत तारीफ़ करूंगी। और इसके अलावा हमारे जेंट्स मंडल ने हमें बहुत सहयोग दिया है, बहुत सपोर्ट किया है, उनका हम लोग हम पूरी महिला मंडल तहे दिल से धन्यवाद करती हैं।
मैं गोपाल सोमानी, संरक्षक श्री माहेश्वरी समाज दिलसुख नगर। माहेश्वरी समाज दिलसुख नगर अपने आप में एक जाने मानी ऑर्गेनाइजेशन है सोशल फील्ड के लिए। जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, स्पेशली जो समाज के नाम से ब्रांडेड हुई हुई रहती है, नॉर्मली सिर्फ अपने समाज के लिए करती है। मैं ये प्राउडली आप लोगों से कहना चाहूँगा, हमारे जो सोसाइटी, जो मैंने ऑर्गेनाइजेशन है, वो हमारी सोसाइटी ही नहीं, सर्व सोसाइटी के लिए हरदम काम करती है। आज का जो ये मेला है, हमारी जो लेडीज़ विंग है, श्री माहेश्वरी समाज महिला मंडल दिलसुख नगर द्वारा ऑर्गेनाइज किया हुआ है। इसका मुख्य उद्देश्य है वुमेन एम्पावरमेंट, लेडीजों को स्वावलंबी बनाना, लेडीज़ लोग अपना खुद का करे, कुछ नया करे, उन्हें प्रेरणा मिले और सब कोई आगे बढ़े, स्पेशली मातृशक्ति आगे बढ़े। इसके लिए आज हमने ये प्रोग्राम अरेंज किया है। और गोपाल भाई हमारे कभी भी सोशल वर्क बोले तो आज गोपाल भाई सिटी के ऐसे मतलब नाम है जो कभी भी हरदम तैयार रहते हैं हर हर कार्य के लिए, और हमारे लिए तो ख़ास तौर पर कभी भी तैयार रहते हैं। तो थैंक यू गोपाल भाई, आपको थैंक्स, जो भी पधारें उन सबको ज़्यादा से ज़्यादा पधारें, एंजॉय करें। बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज़ किया है हमारी लेडीज़ ने। थैंक यू, जय महेश।
भाग्यनगर कावड़ सेवा संघ हैदराबाद सिकंदराबाद की रजत जयंती कावड़ यात्रा अंबरपेट स्थित महाराणा प्रताप फंक्शन हॉल से पूजा अर्चना के पश्चात विभिन्न झांकियां व भजन कीर्तन के साथ निकाली गई।
कांवड़ यात्रा अंबरपेट से आरंभ होकर रामंतपुर, उप्पल, बोडुप्पल, मेडिपल्ली, चंगीचेरला, जीडीमेटला एक्स रोड, पोचारम ग्राम, अनोजीगुड़ा होते हुए यादगिरी रोड पहुंची, जहां स्फटिक लिंगेश्वर आलयम में भक्तों ने भजनों और भंडार का आनंद लिया। भाग्यनगर कांवड़ रजत जयंती यात्रियों का स्वागत करने के लिए विभिन्न समाज व संगठनों द्वारा मंच लगाए गए। सभी कांवड़धारियों को स्मृति चिन्ह के रूप में शिव जी की प्रतिमा भेंट की गई। इस अवसर पर जय भवानी कीर्तन मंडल द्वारा भजन प्रस्तुत किए गए। भगवान शिव का हरिद्र के हर की पौड़ी से लाए गए गंगा जल से अभिषेक किया गया। कार्यक्रम में माननीय लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया।